मैं आपका स्वागत करता हूँ इस वीडियो सेशन में ये वीडियो अलफा स्टेट के उपर है मेरा आपसे वादा है इस वीडियो से आपको ऐसी पावरफुल नौलज प्रापत होगी जो आपके मरते दम तक आपका साथ देगी इस वीडियो में बताए जाने वाले तरीके से आपका दिमाग ऐसी गहराई कोछ हुएगा जो आपने कभी भी महसूस नहीं किया होगा भले ही आपने घंटों, मेडिटेशन या ध्यान किया हो हमारी जिन्दिगी में बहुत सी प्रॉब्लम्स आती हैं जिनके रहते हम अपने सपनों को पूरा करने का ख्याल ही छोड़ देते हैं सब कुछ किस्मत के हवाले कर देते हैं हमारे सपने कुछ भी हो सकते हैं जैसे अच्छा जीवन साथी पाना हो अच्छी नौकरी पाना हो बहुत सा पैसा कमाना हो लेकिन अपने सबी सपने आप तभी पूरे कर सकते हो जब आपका दिमाग आपके वश में हो और आप उसका पूरा इस्तिमाल कर सकें और ये वीडियो में दी गई जानकारी आपकी जिन्दगी का टर्निंग पॉइंट साबित हो सकती है अलफा स्टेट में जाने का तरीका अगर एक बार आपने समझ लिया फिर सारी दुनिया भी आपको गिराने लग जाए और आपके खिलाफ खड़ी हो जाए तो भी आप जुक नहीं पाऊगे क्योंकि आपका सबसे बड़ा हत्यार आपका दिमाग आपका साथ देने लगेगा अलबर्ट आइंस्टाइन कहते थे हम किसी भी प्रॉब्लम को तब तक सॉल्व नहीं कर सकते जिस लेवल की थिंकिंग से हमने उसे क्रियेट किया है आपकी लाइफ में बहुत सी प्रॉब्लम्स चल रही होगी जिस लेवल की थिंकिंग अभी आपकी है उस लेवल की थिंकिंग से अगर आप उसे सॉल्व नहीं कर पा रहे हो तो इस वीडियो में दी गई जानकारी से आपकी थिंकिंग लेवल इंक्रियेज होगा जिससे आप अपनी लाइफ की प्राबूम्स को असानी से सॉल्व कर पाऊगे ये वीडियो का पार्ट बन है इसके आगे और भी अलफा स्टेट पे में वीडियोस बनाने वाला हूँ कि कैसे आप अलफा स्टेट की मदद से जैसे अपनी दिमाग की पावर को कैसे और बढ़ाया जाए कैसे फोटोग्राफिक मेंबरी हासिल की जाए कैसे चीजों को याद रखा जाए Make sure आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकोन को प्रेस जरूर करें ताकि आगय जो भी में वीडियो डालू उसकी notification आपको मिल सके और आप उस वीडियो कोミस न कर सके इस वीडियो में आपको तीन चीजे सिखाने वाला हूँ सबसे पहला अलफा स्टेट में कैसे जाते हैं दूसरा अलफा स्टेट में जाकर ऐसा क्या करना है जिससे आप अपने सपनों को हासिल कर सको जिससे आप अपने दिमाग को और भी पावरफुल बना सको तीसरा स्टेप है अलफा स्टेट से बाहर कैसे आना है ये step उतना ही important है जितना पहला step है कि alpha state में जाना कैसे है इसके बारे में आपको आगे बताने वाला हूँ सबसे पहला step है कि alpha state में कैसे जाते हैं किसी भी चीज को करने से पहले उससे आपको पहले अच्छे तरीके से समझना होता है इसलिए मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि अलफा स्टेट होती कैसे है जब भी आप कोई एक्टिविटी करते हो तो आप बीटा स्टेट में होते हो जैसे अभी आप ये वीडियो देख रहे हो आप अभी वीटा स्टेट में हो अगर मैं बीटा स्टेट में आपको ये बोलता हूँ आप किसी भी बड़े से बड़ी बिमारी को ध्यान के जरीए मेडिटिशन के जरीए ठीक कर सकते हो तो आपका माइंड कहीं न कहीं इस बात को नहीं मानेगा अगर यही बात मैं आपको आपकी अलफा स्टेट में बोलता हूँ तो आपका सबकॉंशिस माइंड इसको सच मान कर इस पे काम करना शुरू कर देगा अब मैं आपको एक छोटी सी एक्जामपल देता हूँ जिसे आपको और भी अच्छे से समझ आएगा जब आप रात को सोने के लिए जाते हो तो सोने के कुछ सेकंड पहले आपका माइंड अलफा स्टेट में होता है उस वक्त जैसा भी आपका मूड होता है आपकी नीद वैसी ही बदल जाते है अगर आप रात को अच्छे मूड के साथ सोते हो यानि alpha state में जब आप होते हो अच्छा mood आपका होता है तो आप सुबा तरो ताजा उठते हो लेकिन अगर आपका mood उस वक्त tension से भरा होता है तो आप 8 गंटे सोने के बाद भी सुबा ठके हुए उठते हो क्योंकि सोने से पहले आप alpha state में होते हो और जैसा भी आपका mood होगा जैसा भी आप महसूस कर रहे होंगे आपका mind उस बात को सचमाल लेगा और उसी पे काम करना शुरू कर देगा अब तक आप जान गए होंगे कि alpha state क्या है अब हम सीखेंगे alpha state में कैसे परविश करते हैं ये तरीका ध्यान के जरीए हम करेंगे लेकिन और भी advance और अच्छे तरीके से आप अपनी दिन का कोई भी ऐसा टाइम रख लें जिसमें आपको कोई भी व्यक्ति 10-15 मिनिट के लिए आपको disturb ना कर सके अभी आपको ये करना नहीं है पहले इस वीडियो को अच्छे से देख लें समझ लें फिर आपको ये करना है आपको किसी भी position में बैठ जाना है जो भी आपको comfortable लगे ऐसा करते वक्त आपकी बीटा state चल रही होगी अब ध्यान से समझे आपको बीटा state को relax करना है ताकि आप alpha state में परवेश कर सके बीटा को relax करने के लिए आप गहरी सांसे ले सकते हैं दो मिनिट आप गहरी सांसे ले लें गहरी सांसे लेने के बाद आपको अपनी आँखों को बंद कर लेना है आँखों को बंद करके forehead की तरफ आपको देखना है ऐसा इसलिए करना है क्योंकि ऐसा करने से आपका brain automatically alpha brain waves generate करने लगता है जिससे आपको और भी ज्यादा मदद मिलेगी alpha state में परवेश करने की आपको ऐसे ही रहना है अब आपको और भी गहरा उतरना है और गहरा उतरने के लिए सबसे ज्यादा रुकावट जो बनते हैं वो आपके thoughts बनते हैं यानि विचार बनते हैं आपको उनको रोकना है अब मैं आपको एक ऐसी टेक्नीक बताऊंगा जिससे आपके विचार बिल्कुल खत्म हो जाएंगे अपने विचारों को या thoughts को रोकने के लिए आपको उल्टी गिन्ती गिन्दी है क्योंकि सीधी गिन्ती हम असानी से गिन लेते हैं जब आप उल्टी गिन्ती गिनोगे तो आपके दिमाग को बहुत से effort करने पड़ेंगे जिससे आपका दिमाग बिजी हो जाएगा गिन्ती को गिन्ने में जैसे ही आपका दिमाग बिजी हो जाएगा आपके विचार आना बंध हो जाएगे आपको शुरू में उल्टी गिंती गिनना थोड़ा सा मुश्किल लगे पर जब भी आपसे कोई गलती हो जाए फिर से आपको गिंती गिनना शुरू कर देगा एक टाइम ऐसा आएगा गिंती गिंते गिंते आपके विचार आना बिल्ट कुल बंद हो जाएगा गहरी शांती शानी लगी यही स्टेट अलफा स्टेट कहला भी है और इसी स्टेट की वज़ा से ही रात को आपको नीद आती अब आता है दूसरा स्टेप की आपको इस स्टेट में करना क्या है अब इस state में आप बहुत सी चीज़े कर सकते हैं जो चाहें अपनी जिन्दगी में पा सकते हैं इसके उपर मैं अलग से आने वाली वीडियोस में deeply आपको समझाऊंगा अब आपको करना ये हैं आपको वो चीज़े बोल ली हैं जो आप अपनी जिन्दगी में पाना चाते हों फॉर एक्जामपल आप दुखी रहते हों उसके लिए आप बहुत सी ऐसी चीज़े अपने आपको बोल सकते हों मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूं मेरा अपने उपर पूरा विश्वाश है मेरा ध्यान गुजरे हुए कल पे नहीं बलकि आने वाले पल पे रहता है मेरा मन बिलकुल शांत है और मेरा ध्यान पूरी तरह अपने लक्ष पर केंद्रित है मुझे हार या जीत से कोई फर्क नहीं पड़ता मुझे खुद की काबियत पर पूरा भरोसा है आप जो भी बोलोगे इस टेट में आपके सबकॉंशिस माइंड में ये फीड होता जाएगा और आपका दिमाग इस पे काम करना शुरू कर देगा अलफा स्टेट की खुबसूरती ये है कि आप जो चाहें वो इस स्टेट में बोल सकते हो और वैसा ही आपकी जिन्दगी में बदलना शुरू होता जाएगा आपका जो भी मन है आप वो चीज़ें बोल सकते हैं जो भी आप चेंज करना चाहते हैं अब आता है तीसरा स्टेप अगर आप ध्यान करके एक दम उठ जाते हो तो आपका सारा ध्यान खराब हो जाता है एक्जांपल के लिए आप टीप मेडिटेशन में हो गहरे ध्यान में हो, अलफा स्टेट में हो अगर आप एकदम बेटा में आ जाते हो तो आप उतना अच्छा महसूस नहीं करोगे क्योंकि एकदम शांती से एक्शन में आ जाने से आप वैसे ही हो जाते हो जैसे आप ध्यान करने से पहले थे अब आपको अलफा स्टेट से बाहर आने के लिए करना ये है जब आपको लगे कि आपका ध्यान पूरा हो चुका है तो थोडी देर ऐसे ही बैठे रहे उसके बाद आपको फोड़ी सी आँखे खोलनी है समझो कि आपने 10% आँखे खोलनी है फिर आपको अपने मन में बोलना है मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ आपको धीरी धीरी आँखी खुलते जाना है थोड़ी थोड़ी और बोलते जाना है कि मैं बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ ऐसा करने का फाइदा आपको ये होगा आप एकदम अलफा से बाहर नहीं आओगे बलकि अलफा स्टेट में ही जागना शुरू कर दोगे और ऐसा करने से गहरे ध्यान का असर आपके उपर ज्यादा देर तक बना रहेगा अगर आप इस वीडियो में बताए गए तरीकी को फॉलो करते हो तो पहली बार ही अलफा में जाने के चमतकारी बेनेफिट आपको बिलेंगे अब मैं आपको एक रुक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को लाइक और अपने कमेंट इस पे जरूर करें क्योंकि मुझे इस वीडियो को बनाने में बहुत समा लगता है और बहुत जादा मेहनत लगती है मैं अपनी जिन्देगी का कीमती समय इस वीडियो में डागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और अपने कमेंट जरूर करें तो अगर आप लाइक और कमेंट करोगे इससे मुझे होसला मिलेगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को प्रेस भी जरूर करें ताकि जब भी मैं पार्ट टू अपलोड करूँ ताकि आप आगे के अडवांस तरीके भी सीख पाएं उसकी नौटिवकेशन आपको मिल जाए और तब तक आप अलफा स्टेट में जाने का एक्स्पिरिंस करते रहे तो ही आप अडवांस तरीके सीख पाओगे अगर आप बेसिक को पहले सीख जाओगे अच्छे से करना और मैंने टेलिग्राम चैनल भी बना दिया है उसको भी आप जॉइन कर सकते हो उसका फाइदा आपको ये होगा अगर आपको कोई क्वेश्चन होगा तो उस पे आप डाल सकते हो मैं आपको अंसर वहाँ पे कर दूगा और आपको आगे आने वाली वीडियो की अपडेट वहाँ पे मिलती रहेगी मेरा नाम है करन इसी के साथ मैं ये वीडियो खतम करता हूँ I hope कि ये वीडियो आपकी लाइफ में एक बहुत अच्छा बंदलाव लेकर आए Thank you